Hello friends, W S Cube Tech के इस programming चैनल पर मैं मनीष केलोत आपका welcome करता हूं। फ्रेंड्स, java प्रैक्टिकल की सीरीज में आज का हमारा प्रोग्राम है Java program to check the evil number. Okay friends, evil number को चेक करने के लिए बेसिकली हम एक आज प्रोग्राम बनाएंगे और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि evil number होता क्या है। ओके तो फ्रेंड्स देखिए, आप जैसे कि मान लीजिए एक Number है मेरे पास में थ्री, ओके, और थ्री का अगर मैं बाइनरी इक्विवेलेंट देखूं, ठीक है, थ्री का अगर मैं बाइनरी जो है फ्रेंड्स इक्विवेलेंट देखूं तो क्या आएगा, फोर डिजिट में बाइनरी जो इक्विवेलेंट आएगा जीरो जीरो वन वन, ठीक है, जीरो जीरो वन वन। और इस पूरे जो बाइनरी जो इक्विवेलेंट है फ्रेंड्स, इसमें Number ऑफ जो वंस है, अगर Number ऑफ वंस इवन है तो ये एक कैसा Number है, Evil Number है, ठीक है। Number of ones even equal नहीं है, ठीक है, Number ऑफ वंस अगर इवन नहीं है तो वो एक Evil Number नहीं है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। आपको सबसे पहले क्या करना है, उस Number का आपको बाइनरी निकालना है, ठीक है, बाइनरी निकालना है। बाइनरी निकालने के बाद में आपको Number ऑफ वंस काउंट करना है। अगर ये काउंटिंग इवन होती है तो ये एक Evil Number है, अदरवाइज ये एक Evil Number नहीं है। क्लियर? ये कंसेप्ट है Evil Number का। ओके, तो इसी कंसेप्ट को हमें इंप्लीमेंट करना है फ्रेंड्स। और यहाँ मैं इस जो स्टेटमेंट्स लिखे हैं इसको हम कमेंट कर देते हैं, ठीक है, because this is not a part of our code. ये जस्ट मैंने आपको समझाने के लिए बनाया था फ्रेंड्स। और यहाँ पे फ्रेंड्स एक मैं क्लास बना देता हूँ चेक चेक Evil Number नाम से, ठीक है, चेक Evil Number नाम से ये मैंने एक यहाँ पे क्लास बना ली है फ्रेंड्स, क्लास बना ली है। This one is the scope of this class. ये हम क्लास का स्कोप दे दिया है मैंने यहाँ पे। ये क्लास का नाम क्या है, चेक Evil Number, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक मैं यूजर डिफाइंड फंक्शन बनाता हूँ, उसका जो रिटर्न जो टाइप है वो मैं क्या दे रहा हूँ, स्ट्रिंग दे रहा हूँ, ठीक है। और इस फंक्शन का नाम बना देते हैं हम टू बाइनरी। वैसे तो Number को बाइनरी कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास में इनबिल्ट फंक्शन भी है, बट मैं यहाँ पे इनबिल्ट फंक्शन नहीं लगा रहा हूँ। एक यूजर डिफाइंड फंक्शन की हेल्प से ही मैं इस जो Number हम जो इस फंक्शन में पास करेंगे उससे ही मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। एक लॉजिक अपना ही लगा के हम कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो this is the scope of the to binary function, okay. और यहाँ पे हमने क्या पास करेंगे, एक Number पास करेंगे जिसका हमें क्या करना है, बाइनरी में कन्वर्जन करना है, ठीक है। कुछ वेरिएबल्स मैं ले लेता हूँ, लेट से एक वेरिएबल है आर और एक है आपका स्ट्रिंग, ठीक है, एस, और इसको हम कुछ भी नहीं, जस्ट एक ब्लैंक से इसको क्या करते हैं, इनिशियलाइज कर लेते हैं, ठीक है। Now friends, अब एक एरे की रिक्वायरमेंट पड़ेगी जिसमें क्या होगा, हमारे सिर्फ उसमें जीरोस और वंस ही होंगे, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा, क्योंकि बाइनरी में क्या होते हैं फ्रेंड्स, जीरो और वन ही होते हैं, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होते हैं। तो ये जो दो जो Number है इसको हमने यहाँ पे क्या कर लिया है, एरे को इनिशियलाइज कर लिया है, किसके, जीरो और वन से, दोनों ही क्या है, करेक्टर हैं, इसलिए यहाँ पर मैंने सिंगल कोट में इन दोनों को क्या किया है, इनिशियलाइज किया है, ठीक है।
Now friends, जो हमने यूजर से जो Number पास किया है n, ठीक है, n, वो हम वाइल लूप में अप्लाई करेंगे कि जो वाइल लूप है n की वैल्यू जीरो तक नहीं हो जाती तब तक हमें ये लूप अप्लाई करते रहना है, ठीक है। And this one is the scope of this while loop, ठीक है। Now friends, अब आप देखें कि सबसे पहले तो हमें क्या करना है, जो Number जो हमारे पास में है n, ठीक है, आ, इसका हमें मॉड निकालना है। क्या निकालना है? मॉड निकालना है, किसके साथ में? टू के साथ में। और जो वेरिएबल are जो मैंने लिया है इसमें मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है, ये मैंने सेव कर दिया। ओके, now अब आप देखें जो s जो एक मैंने वेरिएबल लिया है स्ट्रिंग, ठीक है, इसमें मैं क्या करूंगा, जो हमने एरे लिया है dig नाम से, और जो भी मॉड है हमने निकाला है आर में जो हमने सेव किया है उसमें ये एज ए कॉन्कैटिनेशन के साथ में मैं s को ऐड कर देता हूँ एक पूरा स्ट्रिंग के फॉर्मेट में, ठीक है। और Number को हम क्या करते रहेंगे, डिवाइड करते रहेंगे जब तक कि वो आ, पूरा सबका क्या हो जाता है, मॉड टू के साथ में नहीं निकल जाता है, ठीक है। ये हो गया किसका, बेसिकली बाइनरी में कन्वर्जन करने का कंसेप्ट। और ऑब्वियस सी बात है इस फंक्शन से ये देखें, ये तो हो गया वाइल का स्कोप, ठीक है, और ये हो गया किसका स्कोप, हमारे बेसिकली इस टू बाइनरी फंक्शन का। तो टू बाइनरी फंक्शन जो है यहाँ से एक वैल्यू जो है फ्रेंड्स रिटर्न हो रही है, एक वैल्यू रिटर्न हो रही है, और रिटर्न जो है यहाँ पर आप देखें कहाँ पे हो रही है, ये रही, ठीक है। तो रिटर्न हो रही है तो एक वैल्यू यहाँ से मुझे रिटर्न करवानी पड़ेगी। ये रिटर्न रिटर्न क्या करवाना पड़ेगा मुझे फ्रेंड्स, ये जो स्ट्रिंग जो है ये मुझे रिटर्न करवानी पड़ेगी s, ठीक है, रिटर्न s, ये मैंने यहाँ पे रिटर्न करवा दिया, ठीक है। और एक सेमी कॉलम की यहाँ पे कमी है, ये हम सेमी कॉलम भी यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अभी हमने क्या किया कि जो Number हमने पास किया था उसको हमने किस में कन्वर्ट कर दिया, बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया है। अब नेक्स्ट काम हमारा ये है कि उस Number में से जो है टोटल नंबर ऑफ वंस कितने हैं जो आपने बाइनरी में कन्वर्ट किया है उसमें टोटल नंबर ऑफ वंस कितने हैं वो हमें पता करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसके लिए भी मैं यहाँ पर एक और यूजर डिफाइंड फंक्शन बना देता हूँ, ठीक है। और इसका जो रिटर्न टाइप है, क्योंकि ये काउंट कर रहा है, ठीक है, टोटल नंबर ऑफ वंस कितने हैं उस बाइनरी Number में, तो उसका रिटर्न टाइप जो है इसलिए मैं यहाँ पर क्या दे रहा हूँ, I N T provide कर रहा हूँ। और काउंट वन नाम से एक इस फंक्शन का नाम रख देते हैं और इसमें हम एक क्या पास कर रहे हैं, स्ट्रिंग पास कर रहे हैं, ठीक है, एस नाम दे दिया उसको हमने। This is the scope of this function, okay. So friends, कुछ वेरिएबल्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी हमें यहाँ पे। Let's say c is equal to zero, और एक जो है लेंथ के लिए आप एक वेरिएबल ले सकते हैं एल, जिसमें हम क्या निकालेंगे, उस स्ट्रिंग की लेंथ निकालेंगे। So s dot length function को मैं कॉल कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। कैरेक्टर के लिए एक सी एच वेरिएबल ले लेते हैं हम, ठीक है। फॉर लूप चलाएंगे, ओके।
Integer i is equal to zero. चलना कब तक है हमें, जितनी स्ट्रिंग की क्या है लेंथ है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या निकाली है, लेंथ निकाली है। जितनी स्ट्रिंग की लेंथ है उतना तो हमें चलना ही चलना है, और हमेशा क्या करते रहना है, आई में इंक्रीमेंट करते रहना है। This is the scope of this for loop, ठीक है, ये फॉर लूप का स्कोप है। और जो सी एच जो हमने लिया है फ्रेंड्स is equal to, ठीक है, अगर पर्टिकुलर जो कैरेक्टर है वो मैं सी एच में ट्रांसफर कर रहा हूँ, S dot char at function को कॉल करेंगे, जो I H पे जो कैरेक्टर है वो मैंने किस में पास कर दिया, सी एच में पास कर दिया। अब मैं कंपैरिजन के लिए यहाँ पर if use कर रहा हूँ क्योंकि जो पर्टिकुलर कैरेक्टर जीरो होगा या वन होगा, इसके अलावा तो कुछ होगा नहीं। जो पर्टिकुलर कैरेक्टर सी एच की वैल्यू अगर वो कैरेक्टर वन के इक्विवेलेंट है, ध्यान रखना है फ्रेंड्स ये कैरेक्टर का कैरेक्टर से कंपैरिजन कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे मैंने सिंगल कोट लगाया है, ठीक है। तो जो काउंट की वैल्यू है वो क्या कर दे, इंक्रीमेंट कर दे, इसलिए काउंट को हमने जीरो से भी क्या कर लिया है, इनिशियलाइज कर लिया है। बस लूप चलता रहेगा, काउंट की वैल्यू अपडेट होती रहेगी और टोटल नंबर ऑफ वंस जो है वो काउंट होते रहेंगे। और फ्रेंड्स जैसे ही ये, ये जो है, ये जो हमारा काउंट वन नाम से जो हमने फंक्शन बनाया है, मेथड बनाया है, अगर ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, तो हमें यहाँ से क्या करनी है, एक इंटीजर वैल्यू रिटर्न करनी है, ठीक है। तो मैं यहाँ से एक वैल्यू रिटर्न कर देता हूँ। रिटर्न क्या करूंगा फ्रेंड्स, वो करूंगा सी, रिटर्न सी, ठीक है, क्योंकि सी में क्या है, टोटल नंबर ऑफ वंस है। टोटल नंबर ऑफ वंस किस में है फ्रेंड्स, सी वेरिएबल में है, तो उसको हमने क्या कर दिया, रिटर्न कर दिया है। ओके, तो दोनों ही फंक्शन हमने यहाँ पे बना लिए हैं। पहला जो फंक्शन है वो क्या करेगा कि जो Number हमने पास किया है उसको बाइनरी में कन्वर्ट कर देगा, और दूसरा जो फंक्शन है फ्रेंड्स वो क्या करेगा, टोटल नंबर ऑफ वंस कितने हैं उस स्ट्रिंग में वो काउंट करके हमें रिटर्न कर देगा, ठीक है। अब हम क्लास में आते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो हमने एक क्लास बनाई है उसका हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे। विदाउट ऑब्जेक्ट जो है हम दोनों फंक्शन को कॉल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो चेक इवन नाम से जो हमने फ्रेंड्स यहाँ पर क्लास बनाई है, check even number, evil number, ठीक है, चेक evil number नाम से जो हमने क्लास बनाई है इसका हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे और is equal to new, ठीक है, चेक evil number, ठीक है। ये हमने जो है जो हमने क्लास बनाई है उसका हमने ऑब्जेक्ट बना दिया है। यूजर से इनपुट लेना है इसलिए स्कैनर क्लास का भी ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा फ्रेंड्स। तो स्कैनर ऐसी नाम दे देते हैं इसको, ठीक है, is equal to new, ठीक है, scanner scanner system dot in, ठीक है, सिस्टम डॉट इन, ठीक है। ये जो है मैंने स्कैनर क्लास का भी क्या कर लिया है फ्रेंड्स, ऑब्जेक्ट बना लिया है। दोनों जो चेक evil number जो क्लास है उसका ऑब्जेक्ट बन गया है, स्कैनर क्लास का भी ऑब्जेक्ट बन गया है। ओके, तो अब हमें क्या करना है, यूजर से इनपुट लेना है कि आपको कौन सा Number है जो चेक करना है कि वो evil number है या नहीं है। So enter a positive number, पॉजिटिव Number, ठीक है। नेगेटिव Number को हम बाइनरी में जो है यहाँ पर कन्वर्ट नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हम किसकी बात कर रहे हैं, पॉजिटिव Number की बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके लिए वेरिएबल ले लेता हूँ मैं फ्रेंड्स यहाँ पर n, और ऐसी जो ऑब्जेक्ट जो बनाया है हमने स्कैनर क्लास का, इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, नेक्स्ट आईएनटी फंक्शन को कॉल करते हैं, ठीक है। और अब मैं क्या कर रहा हूँ फ्रेंड्स कि जो आ, ये जो ऑब्जेक्ट हमने बनाया है ओबी, कौन, कौन सी क्लास का है, चेक evil number क्लास का है, ठीक है। इसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, जो सबसे पहले जो टू बाइनरी जो फंक्शन है इसको हम कॉल करेंगे, ठीक है। तो ओबी डॉट, ठीक है, किसको कॉल करेंगे हम यहाँ पर, जो टू बाइनरी जो फंक्शन बनाया है हमने इसको हम कॉल करेंगे, ठीक है। और उसमें पास क्या करेंगे, जो हमने Number जो लिया है वो हम पास करेंगे, ठीक है। ये देखिए Number हम पास कर दिया है यहाँ पर, यहाँ पे Number पास कर दिया है। लेकिन ये फंक्शन जो है फ्रेंड्स टू बाइनरी एक वैल्यू रिटर्न कर रहा है, स्ट्रिंग जो रिटर्न कर रहा है, तो यहाँ पर उसको रिटर्न जो कर रहा है फ्रेंड्स उसको हैंडल करने के लिए हम यहाँ पर एक स्ट्रिंग टाइप का एक वेरिएबल हम ले लेते हैं, let's say B I N ले लेता हूँ मैं बाइनरी के लिए, ठीक है। क्योंकि आ, ये फंक्शन क्या करेगा, एक स्ट्रिंग रिटर्न करेगा, तो स्ट्रिंग को मैंने किस में सेव कर लिया, बी I N में सेव कर लिया, ठीक है, ओके। ये क्या है, बाइनरी स्ट्रिंग है हमारी, ओके। तो आप चाहते हैं कि बाइनरी को हम प्रिंट करवा लें तो भी हम ये प्रिंट करवा सकते हैं। तो बाइनरी इक्विवेलेंट में प्रिंट करवा लेता हूँ स्ट्रिंग का, ठीक है। Binary equivalent of number, binary equivalent is जो भी है वो हम प्रिंट करवा लेंगे, और वो किस में है, बी I N string में है, ठीक है। ये हमने प्रिंट करवा लिया। अब इसी ऑब्जेक्ट की हेल्प से हम किसको कॉल करेंगे फ्रेंड्स, जो दूसरा जो हमने बनाया है फ्रेंड्स काउंट वन नाम का जो फंक्शन बनाया है, जिसमें हम क्या पास करेंगे, ये स्ट्रिंग जो पास करेंगे ये हमने कॉल कर दिया है ओबी ऑब्जेक्ट की हेल्प से। लेकिन काउंट वन जो भी है फ्रेंड्स ये भी एक वैल्यू रिटर्न कर रहा है, इंटीजर टाइप की वैल्यू रिटर्न कर रहा है, टोटल Number ऑफ वंस इसके अंदर है। तो यहाँ पर मैं एक वेरिएबल और ले लेता हूँ, let's say x, और इसको मैं क्या कर लेता हूँ, सेव कर लेता हूँ जो भी Number ऑफ वंस होंगे इस बाइनरी स्ट्रिंग में, ठीक है। तो ये मैंने एक्स में सेव कर लिया है। अब कुछ नहीं है, आप इसको टोटल Number ऑफ वंस को आप प्रिंट करवा सकते हैं यहाँ पर system dot out dot print L N में, ठीक है। Number number of ones, number of ones, ठीक है, Number ऑफ वंस इस स्ट्रिंग में जो भी है वो प्रिंट हो जाएंगे, और वो किस वेरिएबल में है, एक्स नाम के एक वेरिएबल में है, ठीक है। अब जो Evil Number है उसकी कंडीशन क्या है फ्रेंड्स कि जो Number ऑफ वंस है उस बाइनरी Number में, अगर वो इवन है तो वो Evil Number है, ऑड है तो वो Evil Number नहीं। तो यही कंडीशन हमें यहाँ पे अप्लाई करनी है कि जो x mod two, x mod two even number के लिए हम क्या कंडीशन लगाते हैं, मॉड टू का लगाते हैं। अगर वो जीरो है तो ऑब्वियस सी बात है कि जो हमने Number लिया है वो कैसा है, एक Evil Number है। सो, वो Number किस में है फ्रेंड्स, वेरिएबल एन में है, ठीक है, वेरिएबल एन में है, ठीक है। तो n यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे is an evil number, ठीक है। ये एक Number कैसा है, Evil Number है, क्योंकि इसमें जो Number ऑफ वंस है वो क्या है, इवन है। और एल्स केस में हम क्या करेंगे कि ये जो Number ऑफ वंस है वो इवन नहीं है, तो अब मैं यहाँ पर जो है नॉट के लिए मैसेज प्रोवाइड कर देता हूँ। Okay, so is not an evil number, ठीक है, is not an evil number. Okay, ये हमने प्रोवाइड कर दिया। ओके, तो सारे जो केसेस हैं फ्रेंड्स वो हमने सॉल्व कर लिए हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, ऑब्वियसली बात है जो Number जो है उसमें आपको जो है उसका क्या करना पड़ेगा, बाइनरी इक्विवेलेंट पता करना पड़ेगा। और बाइनरी इक्विवेलेंट पता करने के बाद में उसमें टोटल Number ऑफ वंस कितने हैं वो हमने पता किया। Then class का ऑब्जेक्ट बना के हमने Number पास कर दिया और दोनों ही जो बाइनरी जो इक्विवेलेंट है और Number ऑफ वंस है उसको हमने प्रिंट करवा लिया फ्रेंड्स। और लास्टली हमने चेक कर दिया कि क्या उस बाइनरी जो Number है हमारा उसमें Number ऑफ वंस, ठीक है, वो इवन है या नहीं है। अगर इवन है तो वो एक Evil Number है, नहीं है तो वो Evil Number नहीं है, ठीक है। और if else में ये कंडीशन हमने प्रोवाइड कर दी। अब मैं आपको इसका एग्जीक्यूशन बताता हूँ फ्रेंड्स। पॉजिटिव Number हमें देना है, लेट से मैं पॉजिटिव Number देता हूँ थ्री, तो देखिए आप इसका बाइनरी इक्विवेलेंट कितना आ रहा है, वैसे तो इसका टू डिजिट में ही आ रहा है, तो one one, number of ones two है, तो थ्री एक कैसा है, Evil Number है, ठीक है। आ, एक और हम प्रोग्राम को फिर से एग्जीक्यूट करते हैं। अब मैं देता हूँ लेट से मान लीजिए मैं देता हूँ थर्टीन, ठीक है। तो थर्टीन का जो इक्विवेलेंट है वो देखिए आप कितना होता है, वन वन जीरो वन, सही बात है, बिल्कुल यही होता है। तो Number ऑफ वंस कितने हो गए इसमें, तीन हो गए, तो तीन हो गए तो ये कैसा है, ऑड है, ऑड है तो ये कैसा है, एक Evil Number नहीं है, क्योंकि Number ऑफ वंस कितने हैं बाइनरी इक्विवेलेंट में, तीन है, that is the odd, तो ये एक Evil Number नहीं है, ठीक है। एक बार और इसमें प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता हूँ और अब आप देखें कि लेट से मैं यहाँ पे देता हूँ फोर्टीन, ठीक है। तो फोर्टीन में आप देखें फिर से Number ऑफ वंस कितने आ गए, थ्री आ गए, ठीक है, तो ये Evil Number नहीं। सो फ्रेंड्स कंसेप्ट आपको पता लग गया होगा कि Evil Number फाइंड आउट करने के लिए हमें करना क्या है। पहला टास्क कि आपको Number जो Number दे रखा है उसको आप बाइनरी में कन्वर्ट करें। दूसरा टास्क कि जो Number आपको बाइनरी में कन्वर्जन किया है आपने उसमें Number ऑफ वंस पता करें, और लास्टली ये चेक करें कि क्या उसमें Number ऑफ वंस जो है वो इवन है या ऑड है। इवन है तो हंड्रेड परसेंट वो एक ऐसा होगा, Evil Number होगा, ऑड है तो वो Evil Number नहीं होगा, ठीक है। So friends, this is the way that how we check the evil number in Java programming language. I hope कि इस पर्टिकुलर वीडियो से जो हमारा आज का कंसेप्ट है ये आपको समझ में आया होगा। Friends, thank you so much for watching this video.